नमस्कार आज हम fractions के बारे में पढ़ेगे कि कैसे आपस में compare करने से हम fractions को असानी से समद सकते हैं आएए देखते हैं जैसा कि इसे छोटे से चार्ट में आप देख सकते हैं हमने एक unit length ली इसे unit length को पहले दो बराबर भागों में बांट कर उन्हें एक बटा दो दर्शाया है उसके बाद इसे unit length को तीन पराबर भागों में बांट कर एक बटा तीन दूसरे भाग को भी एक बटा तीन तीसरे भाग को भी एक बटा तीन हमने इस परकार से दर्शाया है उसके बाद इसे unit length को हमने 4 परापर भागों में बांट के दर्शाया है फिर 5 भागों में, फिर 6 भागों में, फिर 7, फिर 8, फिर 9, फिर 10, फिर 11 और फिर 12 इस प्रकार से हमने एक ही unit length को बरापर भागों में पहले दो भागों में फिर तीन भागों में फिर चार फिर पांच फिर छे फिर साथ फिर आठ फिर नौ फिर दस फिर ग्यार और फिर बारा ब्राबर भागों में बांट कर दिखाया है इससे बच्चों को ये सीखने में बड़ी असानी होगी कि एक ही यूनिट को जब दो भागों में बाटा जाए तो एक बटा तो कैसा होगा और यादि उसे यूनिट को तीन ब्राबर भागों में बाटा जाए तो एक बटा तीन कैसा होगा इस से बच्चे बड़ी असानी से ये देख सकते हैं कि एक बटा दो भाग और एक बटा तीन भाग में से कौन सा भाग बड़ा है और कौन सा भाग छोटा है इसी के साथ हमने इनी बराबर लंबाईयों को अलग से भी काट कर यहाँ पर रखा है जैसे कि मालीजे मैंने एक भाग उठाया है एक बटा पांच और दूसरा भाग उठाया है एक बटा नो यदि हम इन पर्चियों को इन भागों को आपस में सामने एक दूसरे के बराबर रखें तो हम देख सकते हैं कि एक बटा पांच भाग, एक बटा नो भाग के मुकाबले बड़ा है तो इससे जो बच्चों में confusion रहती है कि एक बटा नो भाग होगा क्योंकि उसमें नो संख्या है यह गलत धारना ठीक हो जाती है बच्चे इने देखकर ही अफ़ता लगा सकते हैं कि एक बटा पांच भाग जो है वह एक बटा नो भाग से बड़ा है इसी प्रकार से यदि एक बटा नो और एक बटा बड़ा इन दो यूनिट्स को भी हम आपस में देखें तो आप बड़े अराम से देख सकते हैं कि एक बटा नो भाग जो है वो एक बटा बारा भाग से काफी बड़ा है इस प्रकार से हम अलग-अलग इकाईयों को आपस में एक दूसरे के बराबर रख कर उनके कंपैरिसन से भिन्नों के बारे में जादा अच्छे से सीख सकते हैं और जब हम इस प्रकार से एक बटा छे और एक बटा साथ की बाट करें चाहें इनमें थोड़ा सा ही डिफरेंस है लेकिन हम बड़े ध्यान से अगर देखेंगे तो हमें यह दिखाई देगा जो एक बटा छे भाग है वो एक बटा साथ से बड़ा है इस तरह से हम की मदद से बड़े अराम से बड़ी असानी से सरलता से सीख सकते हैं